आज तारीख 30 जून 2020 हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी की महत्वपूर्ण घोषणा Unlock-2 के विषय में। प्रधानमंत्री ने कहा कि आने वाले कुछ महीनों में कई प्रकार के पर्व त्योहार आने वाले हैं। त्योहारों का समय खर्च को भी बढ़ाता है और ज़रूरत को भी। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए यह फैसला किया गया है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्य योजना जो है, इसका विस्तार अब दिवाली और छठ पूजा तक अर्थात नवंबर के अंतिम तक कर दिया जाएगा। यानी 80 करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज देने वाली यह योजना अब जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक लागू रहेगी। सरकार द्वारा इन पाँच महीनों के लिए 80 करोड़ से ज़्यादा भाई बहनों को हर महीने महीने परिवार के हर सदस्य को पाँच किलो गेहूं या पाँच किलो चावल मुफ्त मुहैया कराया जाएगा और साथ ही प्रत्येक परिवार को हर महीने एक किलो चना भी मुफ्त दिया जाएगा। इस योजना के विस्तार में नब्बे हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा खर्च होंगे और अगर इसमें पिछले तीन महीने को जोड़ा जाए, पिछले मंथ के जो खर्च हैं उसको जोड़ा जाए तो करीब करीब डेढ़ लाख करोड़ रुपए हो जाता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत ने एक सपना देखा है, कई राज्यों ने बहुत अच्छे काम भी किए हैं, बाकी राज्यों से भी आग्रह है कि काम को आगे बढ़ाएं। पूरे भारत के लिए एक राशन कार्ड और यानी कि एक राष्ट्र एक राशन कार्ड, वन नेशन एक राशन कार्ड होगा। इसका सबसे बड़ा लाभ उन गरीब परिवारों को मिलेगा जो रोजगार और दूसरी आवश्यकताओं के लिए अपना गांव छोड़कर कहीं और जाते हैं तथा किसी और राज्य में चले जाते हैं। गरीब को तथा ज़रूरतमंदों को सरकार अनाज दे रही है। इसका श्रेय मुख्य रूप से दो वर्गों को जाता है। सबसे पहला है हमारे देश के मेहनती किसान, दूसरा है हमारे देश के ईमानदार करदाता। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आपका परिश्रम और समर्पण के कारण ही यह संभव हो पाया है। इन सभी को अभिनंदन और नमन करता हूँ। आने वाले समय में सभी को और सुदृढ़ करेंगे, इकोनॉमिक एक्टिविटी को और बढ़ाएंगे। हम आत्मनिर्भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे। हम चलिए जानेंगे कि प्रधानमंत्री का संबोधन किस प्रकार प्रारंभ हुआ। सबसे पहले कि हम सभी Unlock-2 में प्रवेश कर चुके हैं, अपना ध्यान रखें। साथ ही साथ कोरोना से होने वाली मृत्यु दर को देखने से पता चलता है कि दुनिया के अन्य देशों की तुलना में भारत संभली हुई स्थिति में है। समय पर किए गए फैसले से लाखों लोगों का जीवन सुरक्षित हुआ है, लेकिन जब से देश में Unlock-1 हुआ है, व्यक्ति और सामाजिक व्यवहार में लापरवाही बढ़ती जा रही है। लापरवाही बढ़ना चिंता का कारण है। लॉकडाउन के दौरान बहुत ही गंभीरता से नियमों का पालन किया गया था। अब सरकारों को, स्थानीय निकायों को साथ ही साथ देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह सतर्कता दिखाने की जरूरत है, विशेषकर कंटेनमेंट जोन में। जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं उन्हें रोकना होगा, टोकना होगा और समझाना भी होगा। साथ ही उन्होंने यह भी बतलाया कि एक देश के प्रधानमंत्री पर तेरह हजार रुपये का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वह सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने बिना गया था। भारत में भी स्थानीय प्रशासन को इसी सतर्कता के साथ काम करनी चाहिए और क्योंकि यह 135 करोड़ देशवासियों की रक्षा करने का अभियान है। भारत में गांव का प्रधान हो या देश का प्रधानमंत्री, कोई भी नियमों के ऊपर नहीं है। लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच्च प्राथमिकता रही कि ऐसी स्थिति ना आए कि किसी गरीब के घर चूल्हा ना जले। केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, सिविल सोसाइटी के लोग हो, सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई भाई बहन भूखा ना सोए। लॉकडाउन होते हुए सरकार प्रधानमंत्री गरीब योजना लेकर के आई और इस योजना के तहत गरीबों के लिए 1.75 यानी कि पौने दो लाख करोड़ रुपए का पैकेज भी दिया गया। बीते महीनों में 20 करोड़ गरीब परिवारों को जनधन खाते में सीधे इकतीस हजार करोड़ रुपए जमा करवाए गए। इस दौरान इस दौरान 9 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खातों में 18,000 करोड़ रुपए जमा हुए। इसके साथ ही गांव में श्रमिकों को रोजगार देने के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार अभियान तेज गति से आरंभ कर दिया गया है। इस पर सरकार पचास हजार करोड़ रुपए खर्च कर रही है। दुनिया को हैरान करने वाली बात कई देशों ने की जब इस कोरोना संकट में 80 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने तीन महीने का राशन यानी परिवार के हर सदस्य को पाँच किलो गेहूं या चावल मुफ्त दिया गया। इसके अतिरिक्त प्रत्येक परिवार को हर महीने एक किलो दाल भी मुफ्त दी गई। अमेरिका के कुल जनसंख्या में ढाई गुना अधिक लोगों को, ब्रिटेन की जनसंख्या से बारह गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन के आबादी से लगभग दो गुना से ज़्यादा लोगों को हमारी सरकार ने मुफ्त अनाज दिया है। इस प्रकार मोदी ने कई अन्य देशों के साथ अपने देश की तुलना की है। प्रधानमंत्री ने कहा कि हम सब लोकल के लिए वोकल होंगे और इसी संकल्प के साथ काम भी करना है और आगे भी बढ़ना है। प्रधानमंत्री ने अंतिम में कहा कि आप सभी से प्रार्थना, आग्रह, निवेदन करता हूं कि दो गज की दूरी, मास्क या गमछा का इस्तेमाल अवश्य करें। इसके साथ साथ आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। तो ये उनका संबोधन था।